Hello everyone, welcome to our channel EduCS Physics. To subscribe our channel, press the subscribe button and bell icon to get fast notifications and also like and share our videos. Thank you so much.
Hello dear students, welcome to our channel EduCS Physics. आज हम विद्युत फ्लक्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और साथ ही गाउस या फिर गौस के नियम पर भी कंप्लीटली डिस्कस करेंगे। तो विद्युत फ्लक्स क्या होता है, इससे पहले भी हमने विद्युत क्षेत्र के बारे में डिस्कस किया था। विद्युत क्षेत्र क्या होता है, कूलाम का नियम, इन सब के बारे में डिस्कस किया था। आज हम बात करेंगे विद्युत फ्लक्स के बारे में। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, या फिर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो देखिए, वीडियो को एंड तक देखना, तभी आपको टॉपिक पूरा समझ में आएगा, वरना इससे समझ में नहीं आने वाला है। तो देखिए, करते हैं स्टार्ट विद्युत फ्लक्स के बारे में। विद्युत फ्लक्स होता क्या है तो मैं आपको समझाऊं। हमारे पास एक समान विद्युत क्षेत्र है, ये हमारे पास एक समान विद्युत क्षेत्र है जिसकी डायरेक्शन है ये वाली, यहाँ पर ये डायरेक्शन दिख रही है आप लोगों को, यह है विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन या विद्युत क्षेत्र की दिशा है। अब इस विद्युत क्षेत्र में हमारे पास एक कोई अल्पांश क्षेत्रफल रखा गया है। अल्पांश क्षेत्रफल मतलब कोई हमने एक किसी वस्तु का टुकड़ा ले लिया और उसको इसके बीच में रख दिया। जैसे सपोज कीजिए कि हमारे पास ये एक कोई टुकड़ा है और ये मेरी अंगुलियां हैं, ये किसको बता रही है? विद्युत क्षेत्र को, एक समान विद्युत क्षेत्र। तो जब ये विद्युत क्षेत्र इससे आर पार होगा तो ये विद्युत क्षेत्र इस टुकड़े से, या जो अल्पांश क्षेत्रफल है ये इसका क्षेत्रफल है, इससे आर पार होगा तो विद्युत क्षेत्र रेखा हो या विद्युत क्षेत्र का आर पार होना ही क्या कहलाता है? विद्युत फ्लक्स कहलाता है। तो देखिए, यह हमारे पास विद्युत क्षेत्र और इसमें एक टुकड़ा रखा गया है, तो और इसके साथ देखिए कुछ ना कुछ कोण बनाएगा। ये जो क्षेत्र है, ये क्षेत्रफल, ये क्या करेगा, इसके साथ कुछ ना कुछ कोण बनाएगा। जैसे मान लीजिए इसको पीछे करें तो यहाँ पर एंगल बनेगा थीटा। क्लियर है? तो देखिए डेफिनेशन क्या बनती है इसकी, विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर में रखे अल्पांश क्षेत्रफल, ये हमारा विद्युत क्षेत्र है, इसमें अल्पांश क्षेत्रफल, ये अल्पांश है मतलब छोटा सा टुकड़ा है, अल्पांश क्षेत्रफल से संबद्ध, संबद्ध का मतलब होता है गुजरने वाला, संबद्ध विद्युत फ्लक्स विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर, ये विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर और अल्पांश क्षेत्रफल, अब क्षेत्रफल कम है तो इसलिए हमने इसको अल्पांश लिया डी एस वेक्टर के अदिश गुणनफल के बराबर होता है। किसके गुणनफल के? अदिश गुणनफल के। तो मतलब जो विद्युत फ्लक्स है वो किसके इक्वल होगा? ई वेक्टर और डी एस वेक्टर के अदिश गुणनफल के बराबर होगा, अर्थात d phi is equals to E vector dot D S vector. अब ये अदिश गुणनफल है तो ये एक अदिश राशि हो गई, क्लियर है। तो जो विद्युत फ्लक्स है ये कैसी राशि है? एक अदिश भौतिक राशि है, क्लियर है। ये बात याद रखना कि इसकी जो डेफिनेशन बनती है वो क्या बनेगी कि जो एकांक क्षेत्रफल लिया था हमने, अल्पांश क्षेत्रफल या एकांक क्षेत्रफल, उससे जो विद्युत क्षेत्र रेखाएं या जो विद्युत क्षेत्र गुजरता है तो उसी को ही हम क्या बोलते हैं? विद्युत फ्लक्स बोलते हैं। क्लियर है मेरी बात? अर्थात d phi is equals to E vector dot D S vector. ये डी फाई क्यों लिया है हमने? क्योंकि ये फ्लक्स है वो कम है, क्योंकि हमारे पास क्षेत्रफल कम, तो फ्लक्स भी कैसा होगा? कम। अब बात करें इसके मात्रक की, तो इसका मात्रक क्या होगा? देखिए यह है विद्युत क्षेत्र। विद्युत क्षेत्र का मात्रक होता है न्यूटन पर कूलाम, और यह है क्षेत्रफल। क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है? मीटर स्क्वायर। तो इसका मात्रक क्या बनेगा? न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम। तो विद्युत फ्लक्स का एक मात्रक तो हो गया न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम। ये जो मात्रक हमने पहले भी वीडियो में डिस्कस किए हैं। अब इसका एक मात्रक और आता है हमारे सामने। विद्युत क्षेत्र का एक दूसरा मात्रक होता है वोल्ट पर मीटर, और क्षेत्रफल का होता है मीटर स्क्वायर। तो स्क्वायर से ये मीटर कटेगा तो यहाँ पर क्या बचेगा? वोल्ट मीटर, जो मैंने यहाँ पर लिख दिया। तो यह है इसका मात्रक वोल्ट मीटर। अब देखिए हमारा जो क्षेत्रफल है वो कैसा है? कम है। चूंकि अल्प क्षेत्रफल के लिए जो डी फाई है वो किसके इक्वल होगा? E vector dot D S vector के। अब यहाँ पर अदिश गुणनफल की प्रॉपर्टी लगाएं तो अदिश गुणनफल होता है वो डॉट प्रोडक्ट की किस में होता है? कॉस थीटा में होता है। तो E D S cos theta आ गया। अब अगर हमें पूरे क्षेत्रफल के लिए निकालना हो तो संपूर्ण क्षेत्रफल के लिए क्या करेंगे हम? समाकलन करेंगे। यहाँ पर हमने समाकलन या इंटीग्रेशन किया है, तो integration of d phi is equals to integration of E vector dot D S vector, और डी फाई का समाकलन क्या हो जाएगा? फाई आ जाएगा, और यहाँ पर क्या बचेगा? E vector dot D S vector या फ्लक्स। अब देखिए, अब बंद पृष्ठ पर फ्लक्स हो, कहने का मतलब है कि फ्लक्स बंद पृष्ठ पर हो तो फिर फ्लक्स क्या होगा? यहां पर देखिए समाकलन का जो सिंबल है वहां पर ऐसे सर्किल बना दिया जाता है। ये सर्किल किसको बताता है कि हमारा जो विद्युत फ्लक्स है वो कहां पर हो रहा है? बंद पृष्ठ पर हो रहा है। ले रहे मेरी बात? अब देखिए इसकी डेफिनेशन क्या बनती है।
डेफिनेशन क्या बनेगी कि किसी एकांक क्षेत्रफल में से गुजरने वाली विद्युत क्षेत्र रेखाओं को ही क्या कहते हैं, विद्युत फ्लक्स कहते हैं। तो यह है इसकी डेफिनेशन। मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे पास एकांक क्षेत्रफल है, उसमें से कितनी विद्युत क्षेत्र रेखाएं निकली है उसी को ही हम क्या बोलते हैं, विद्युत फ्लक्स बोलते हैं। मैं आपको थोड़ी सी इसके बारे में एक दो जानकारी और बता दूं कि जब कोई भी क्षेत्रफल से गुजरने वाला जो फ्लक्स अगर निर्गत फ्लक्स है, ध्यान रखना कि जो क्षेत्रफल से गुजरने वाला फ्लक्स कैसा हो, निर्गत फ्लक्स, तो वो कैसा होगा, हमेशा पॉजिटिव या धनात्मक होगा। और अगर क्षेत्रफल से आने वाला फ्लक्स सदैव कैसा होता है, ऋणात्मक होता है। यह बात याद रखना। अब हम बात करते हैं गाउस या गौस के नियम की। तो देखिए गाउस या गौस का नियम, गाउस या गौस का नियम क्या कहता है, इसमें क्या होता है कि जो हमारा विद्युत फ्लक्स होता है उसके चारों ओर एक पृष्ठ लिया जाता है और वो पृष्ठ कैसा होता है, बंद होता है। जैसे मान लीजिए आप एक कमरे में बैठे हो और कमरा चारों तरफ से बंद है, तो हम बोल सकते हैं कि आप बंद पृष्ठ के अंदर बैठे हो, ऐसे हम समझ सकते हैं इसको। तो देखिए विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी बंद पृष्ठ से संबद्ध विद्युत फ्लक्स उस पृष्ठ द्वारा संबद्ध, संबद्ध का मैंने आपको पहले भी बताया था, गुजरने वाला संबद्ध कुल आवेश Q तथा निर्वात या वायु की विद्युतशीलता एप्सिलॉन के अनु, एप्सिलॉन नॉट के अनुपात के बराबर होता है। मेरी बात समझिएगा कि ये कुछ इस तरह से है। देखिए ये हमारे पास एक विद्युत क्षेत्र ले लेते हैं, एक समान विद्युत क्षेत्र है कुछ इस तरह से, और यहाँ पर हम एक कोई अल्पांश क्षेत्रफल ले लेते हैं। अब क्या करते हैं, इसमें एक बंद पृष्ठ बना देते हैं कुछ इस तरह से। मान लीजिए वर्ताकार कोई बंद पृष्ठ है, जरूरी नहीं कि वर्ताकार हो, कोई भी आकृति हो सकती है। अब इसमें से कुल कितना आवेश संबद्ध हुआ है, इस जो बंद पृष्ठ है इस बंद पृष्ठ से कुल कितना आवेश संबद्ध हुआ है, संबद्ध का मतलब गुजरना, तो इस बंद पृष्ठ से कुल कितना आवेश गुजरा है उसका मान, मान लीजिए उसमें से कुल टोटल आवेश है वो कितना संबद्ध हुआ है, Q, और जो निर्वात या वायु की विद्युतशीलता है वो कितनी है, एप्सिलॉन नॉट. तो ये किसके बराबर होगा, विद्युत फ्लक्स के बराबर होगा। और यही है हमारा गाउस का नियम।
समझ में आ गई होगी मेरी बात कि हमारे पास एक समान विद्युत क्षेत्र, इसमें हमने एक अल्पांश क्षेत्रफल लिया है और इस अल्पांश क्षेत्र में एक हमने बंद पृष्ठ की कल्पना कर दी। अब इस बंद पृष्ठ में से कुल कितना आवेश गुजरा है, कुल कितना आवेश आर पार हुआ है, तो हमने मान लेते कुल कितना है, Q है। जैसे मान लीजिए Q1, Q2, Q3 इस तरह से है, तो टोटल कितना हो गया Q, इन सब का योग। जरूरी नहीं कुछ एक माइनस भी हो सकती है, सपोज करो ये माइनस का है तो कुल कितना हो जाएगा, ये दोनों जुड़ जाएंगे और ये घट जाएंगे, तो कुल आवेश हो गया Q। और निर्वात या वायु की विद्युतशीलता कितनी है, एप्सिलॉन है, नॉट है। तो जो फ्लक्स होगा वो किसके बराबर होगा, Q upon epsilon not के। तो देखिए यहाँ पर जो बंद पृष्ठ से संबद्ध विद्युत फ्लक्स है किसके बराबर होगा, उस पृष्ठ द्वारा संबद्ध कुल आवेश, मतलब उस पृष्ठ से कितना आवेश संबद्ध हुआ है और निर्वात या वायु की विद्युतशीलता एप्सिलॉन not के अनुपात के बराबर होता है, अर्थात phi is equal to Q upon epsilon naught. इसे गाउस या गौस का नियम कहते हैं। तो यह था हमारा गाउस या गौस का नियम। अब गाउस या गौस के नियम से संबंधित कुछ एक महत्वपूर्ण बिंदु हैं। ये रहे हमारे पास कुछ एक महत्वपूर्ण बिंदु, गाउस के नियम से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु, इन पर डिस्कस करते हैं। तो पहला क्या है कि यहाँ Q बंद पृष्ठ में आवेशों के योग को प्रदर्शित करता है। मैंने अभी आपको बताया था कि जो Q है वो कुल आवेशों को बताता है, कुल आवेश का मतलब आवेशों के योग को बता रहा है। अगला देखिए, दूसरा, पृष्ठ से निर्गत फ्लक्स धनात्मक तथा प्रवेशित फ्लक्स ऋणात्मक होता है। मैंने आपको विद्युत फ्लक्स में भी बताया था कि जो निर्गत फ्लक्स होता है वो हमेशा धनात्मक और जो आने वाला फ्लक्स होता है वो कैसा होता है, ऋणात्मक, जिसका बीजगणितीय योग सदैव कैसा रहता है, नियत रहता है। जो इनका बीजगणितीय योग है वो कैसा होगा, हमेशा कांस्टेंट होगा। तीसरा देखिए इसका पॉइंट कि जो गाउस के नियम के अनुप्रयोग के लिए जो हम पृष्ठ को चयन करते हैं, जैसे अभी हमने एक गोल पृष्ठ माना था तो उस पृष्ठ को हम क्या बोलते हैं, गाउसियन पृष्ठ कहते हैं। गाउस के नियम के लिए जो अनुप्रयोग के लिए जो पृष्ठ चयन करते हैं उसको क्या बोलते हैं, गाउसियन पृष्ठ। यह स्वैच्छिक, काल्पनिक तथा बंद पृष्ठ होता है। यह स्वैच्छिक होता है, हम अपनी इच्छा अनुसार कैसा भी पृष्ठ ले सकते हैं, और यह काल्पनिक होता है और बंद होता है, ये इसकी विशेषता है। अगला पॉइंट जो काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, गाउस का नियम उन सदिश क्षेत्रों के लिए लागू होता है जो व्युत्क्रम वर्ग के नियम का पालन करता है। और ये एग्जाम में काफी बार पूछा भी गया है कि गाउस का नियम किसके लिए लागू होता है, तो गाउस का नियम उन सदिश क्षेत्रों के लिए लागू होता है जो व्युत्क्रम वर्ग के नियम का पालन करता है। अगला पॉइंट क्या है, कि पृष्ठ से बाहर स्थित आवेशों का निर्गत फ्लक्स में कोई योगदान नहीं होता। कहने का मतलब यह है कि जैसे अभी हमने चित्र बनाया था, इस चित्र को देखो, मान लीजिए ये जो पृष्ठ लिया है हमने, इससे बाहर कोई आवेश जा रहा है तो इस आवेश का इससे कोई रिलेशन नहीं होगा, इससे इसके साथ कोई योगदान नहीं होगा। तो ये थे गाउस के नियम से संबंधित कुछ पॉइंट। अब हम बात करते हैं कि जो कूलाम का नियम है, उस कूलाम के नियम से गाउस का नियम कैसे सत्यापन होता है। तो देखिए, कूलाम के नियम से गाउस के नियम का सत्यापन। हमारे पास एक आवेश है Q, जो बिंदु O पर रखा गया है, और इससे Q आवेश से R दूरी पर हम कोई बिंदु ले लेते हैं P, बिंदु ले लिया हमने P, और इस बिंदु P पर हम अल्पांश क्षेत्रफल की कल्पना करते हैं। जैसे मान लीजिए, और ये R दूरी पर क्या ले लिया, बिंदु P, और इस पर हम क्या कर लेते हैं, एक अल्पांश क्षेत्रफल की कल्पना करते हैं। और जो हमारा आवेश Q है, इसके चारों ओर गोलाकार पृष्ठ की कल्पना करते हैं। जो आवेश Q है इसके चारों ओर गोलाकार पृष्ठ, गोलाकार का मतलब जैसे गेंद होती है ना, ठीक उसी प्रकार से गेंद या पृथ्वी है उस प्रकार से। तो देखिए, मान लीजिए सपोज कीजिए हमारे पास एक वस्त, यहाँ पर जो बिंदु हमने P लिया था इस पर, तो इसके चारों ओर हम क्या ले लेते हैं, इस तरह से एक अल्पांश क्षेत्रफल, जहां पर हमारा आवेश रखा गया है क्यू नोट। यहां पर हमारा आवेश क्या रखा गया है, क्यू नोट रखा गया है। क्लियर है इतनी बात। अब देखिए इसकी डेफि, इसके बारे में जो भी डिस्क्रिप्शन लिखी है वो पढ़ लेते हैं। माना किसी बिंदु O पर कोई आवेश Q रखा गया है, O को केंद्र मानकर इसके चारों ओर R त्रिज्या के गोले की कल्पना करते हैं। ये O है, इसके चारों ओर R त्रिज्या के गोले की कल्पना कर दी। गोले के किसी बिंदु P पर अल्पांश क्षेत्रफल ds मानते हैं। यहां पर अल्पांश क्षेत्रफल मान लेते हैं D। अब देखिए आगे, इस पर कोई परीक्षण धनावेश क्यू नोट रखा गया है। यहां पर क्या रखा गया है, परीक्षण धनावेश क्यू नोट। तो जो आवेश Q है, आवेश Q, इसके द्वारा बिंदु P पर उत्पन्न तीव्रता कितनी होगी। एक बात ध्यान रखना कि यहां पर जो क्षेत्रफल लिया है ds, ये कौन सा क्षेत्रफल है, ds, इसकी दिशा ऊपर की ओर है, ठीक है। और जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा उसकी दिशा भी कैसी होगी, ऊपर की ओर, तो दोनों की दिशा एक ही हो जाएगी। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E is equals to K Q upon R square. ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी हमने पहले इस पर वीडियो बनाया था और उस पर डिस्कस किया था। तो E बराबर K Q upon R square, ये समीकरण नंबर एक आ गई। अब देखिए जो गोले से संबद्ध फ्लक्स है वो कितना होगा, d phi is equals to E D S cos theta, और यहां पर थीटा क्या है, ई और डी एस के बीच का कोण है।
और दोनों थीटा का मान कितना होगा? जीरो होगा। क्यों? क्योंकि दोनों एक ही दिशा में है। जैसे सपोज कीजिए यहाँ पर कोई रेखा है, इसी के ऊपर एक दूसरी रेखा है, तो दोनों रेखा के बीच कोण कितना बनेगा? जीरो डिग्री का कोण बनेगा। तो ये थीटा का मान जीरो, और जब यहाँ पर जीरो रखते हैं तो आपको पता है कि कोस जीरो कितना होता है? एक होता है, और कोस जीरो का मान एक, तो एक को मल्टीप्लाई करेंगे तो d phi is equals to E D S. ये इक्वेशन नंबर दो आ गई। अब देखिए समीकरण एक है, यहाँ से ई का मान हम यहाँ पर रखते हैं, तो समीकरण एक से दो में मान रखने पर तो क्या आएगा? डी फाई बराबर K Q upon R square D S. अब हम पूरे गोले के लिए, हम पूरे गोले से संबद्ध फ्लक्स निकालें तो वो कितना होगा? पूरे गोले से निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? इसका पूरे का समाकलन। तो समाकलन करेंगे तो ये क्या आएगा? D phi is equals to, आगे लगा देंगे इंटीग्रेशन। तो अब देखिए के क्या है? स्थिर वैद्युत नियतांक है, ये कांस्टेंट होता है तो इसका समाकलन नहीं होगा। क्यू क्या चीज़ है? आवेश है, आवेश निश्चित है, इस ये भी कांस्टेंट है तो इसको भी, इसका भी समाकलन नहीं होगा। आर क्या चीज़ है? गोले की त्रिज्या है, और गोले की त्रिज्या हमें पता है फिक्स होती है प्रत्येक गोले के लिए, तो ये भी कांस्टेंट, इसका भी समाकलन नहीं होगा। तो समाकलन फिर होगा किसका? डी एस का समाकलन होगा, और डी एस का समाकलन कितना होगा? Integration D S. अब बात करें डी एस का समाकलन होगा कितना। डी एस है क्या चीज? गोला है, उसका एक छोटा सा क्षेत्रफल लिया है। अब गोले का अगर हम क्षेत्र, गोले के क्षेत्रफल की बात करें तो गोले का क्षेत्रफल का क्या सूत्र होता है? डी एस इज, सॉरी यहाँ पर हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ डी एस किसके इक्वल होगा? फोर पाई आर स्क्वायर के इक्वल होगा। मतलब अगर हमारे पास एक गो, गोले के छोटे से क्षेत्रफल का मान कितना है? डी एस, और पूरे गोले का निकालना मतलब गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना आएगा? चार पाई आर स्क्वायर. ये गोले का पूरे का क्षेत्रफल है। और के क्या चीज है? स्थिर वैद्युत नियतांक, जिसका मान होता है one upon four pi epsilon naught या एप्सिलॉन जीरो। ये दोनों मान यहाँ पर रखें, के का मान रख दिया one upon four pi epsilon naught, Q अपनी जगह पे है, आर भी आर स्क्वायर भी अपनी जगह पे है, डी एस की जगह क्या रख देंगे? Four pi R square. R square से R square cancel, four pi से फोर पाई कैंसिल, तो हमारे पास फाई का मान कितना आएगा? क्यू बट्टे एप्सिलॉन नॉट. तो ये था हमारा गौस का नियम। हमने किसके नियम से इसको सिद्ध किया है? कूलाम के नियम से इसको सिद्ध किया है, जो कि गौस का नियम है। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो का पूरा देखने के लिए। और आप लोगों को इस टॉपिक की पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल EduCS Physics पर अवेलेबल है, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। Thank you.